हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल। सीएचएसएल की नोटिफिकेशन आ गई है और हम लोगों को नोटिफिकेशन देख के साफ पता चल रहा है कि अब सीएचएसएल में भी सीजीएल का दौर छाने वाला है। कैसे, फटाफट से देख लेते हैं एक बार नोटिफिकेशन क्या कहता है। Combined higher secondary ten plus two level का एग्जामिनेशन 2022 की डेट आ गई है और इसके हिसाब से 6/12/2022 से फॉर्म भरना स्टार्ट होंगे और 4/1/2023 तक फॉर्म भरे जाएंगे। सीजीएल का जैसे टायर वन क्वालिफाइंग नेचर का है, ऐसे ही जो हमारा सीएचएसएल है इसका टायर वन का जो एग्जाम होगा वो क्वालिफाइंग इन नेचर का हो गया। क्या नेचर में कोई बदलाव? कोई बदलाव नहीं, वही चार सेक्शन रहेंगे, वही सेम नंबर ऑफ क्वेश्चन रहेंगे, कोई बदलाव नहीं। और इसकी डेट दी गई है फरवरी से मार्च 2023 में जो है ये एग्जाम हो सकता है, यानी फरवरी मार्च के महीने में ये एग्जाम कंडक्ट करवाया जा सकता है। लेकिन बदलाव किसमें है? टायर टू में बदलाव आया। टायर टू जो है पहले डिस्क्रिप्टिव होता था, अब वो डिस्क्रिप्टिव नहीं रहा। हमें रिंग सेरेमनी की डेट पता लग गई है, फरवरी और मार्च का महीना। हमें लेकिन शादी की डेट जो है वो कह रहे बाद में बताएंगे, पहले देखते हैं तुम रिंग सेरेमनी के बाद जो है ठीक ठाक रिश्ता बना पाते हो नहीं बना पाते हो। ठीक, तो अब हम आते हैं सीधा जो मेन मुद्दा है, टायर टू का एग्जाम। टायर वन जो है क्वालिफाइंग नेचर का है, टायर टू क्या कह रहा है हम लोगों को, इसको भी देख लेते हैं। एक सेकंड दीजिएगा। टायर टू भैया चलो ऊपर, एक सेकंड दीजिएगा, एक सेकंड। देखिए जी, ये है हमारा टायर टू का एग्जाम, वही सीजीएल वाला सेम पैटर्न खेल दिया है। यहाँ पर मैथ्स रीजनिंग के तीस तीस क्वेश्चन और ये हो गया तीन नंबर का एक क्वेश्चन एक सौ अस्सी। सेक्शन सेकंड मॉड्यूल फर्स्ट के अंदर इंग्लिश, मॉड्यूल सेकंड के अंदर जनरल अवेयरनेस, चालीस और बीस टोटल क्वेश्चन साठ, वही एक सौ अस्सी नंबर। सेक्शन तीसरा मॉड्यूल फर्स्ट, ये हो गया हमारा कंप्यूटर के पंद्रह सवाल और टाइम आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर टाइम मेंशन किया गया, पंद्रह मिनट यहाँ पर दिए गए हैं। और सेक्शन जो है थर्ड जो है स्किल टेस्ट है, यहाँ पर देखिएगा। और सारा जितना भी प्रोसेस है वो सारा इसी के ऊपर डिपेंड करता है। और ये सारी बात की टायर वन जो है क्वालिफाइंग नेचर का है, टायर टू जो है मेन मुद्दा है, अब इसी के ऊपर बच्चों को डिसाइड किया जाएगा। ये दिया गया है पेज नंबर ट्वेंटी थ्री पर, जहां पर हम लोगों को इसके बारे में जानकारी होते हैं कि merit list will be prepared only on the basis of overall performance candidate in tier second examination only. तो टायर वन क्वालिफाइंग है, टायर टू के अंदर हमने बदलाव देख लिया, तो आपको रुकना नहीं है। सीजीएल के एग्जाम देने के तुरंत बाद सीएचएसएल की तैयारी में लग जाओ, मेंस की तैयारी में लग जाओ, बैक टू बैक एग्जाम होने वाले हैं। और मिलते हैं बहुत सारी अपडेट के साथ। Follow me on GS world. तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।